राजधानी दिल्ली में बीते दो दिनों से बारिश हो रही है। बारिश की वजह से जल जमा और ट्रैफिक जाम की स्थिति में पैदा हो गई है। बता दें कि दिल्ली में इस बार बारिश में अंठावन वर्षों का रिकॉर्ड तोड़ा है। बता दें कि दिल्ली में अगले दो दिनों में भारी बारिश की संभावना है। मौसम विभाग ने अगले चार दिन भारी बारिश का पूर्वानुमान व्यक्त करते हुए ऑरेंज अलर्ट जारी किया है। झारखंड में इसी साल विधानसभा के चुनाव भी होने वाले हैं। इसी बीच अभी अभी खबर आई है कि अक्टूबर के तीसरे हफ्ते में विधानसभा चुनाव हो सकता है। रिपोर्ट्स की माने तो दस सितंबर के बाद कभी भी चुनाव की तारीखों की घोषणा कर दी जाएगी। इसके साथ ही राज्य में आदर्श चुनाव आचार संहिता भी लागू कर दिया जाएगा। राधा रानी पर विवादित टिप्पणी करने के बाद अब पंडित मिश्रा प्रदीप ने नाक रगड़कर अपनी गलती की माफी मांगी। पंडित प्रदीप मिश्रा शनिवार को बरसाना पहुंचे और उन्होंने राधा रानी के मंदिर में नाक रगड़कर माफी मांगी। इसके बाद उन्होंने राधा रानी के मंदिर में दंडवत प्रणाम भी किया। भारतीय सेना की त्रिशक्ति कर के इंजीनियरों ने देश व सीना गर्व से चौड़ा कर दिया है। इंजीनियरों ने डिक्चू संकलंग रोड पर बहत्तर घंटे से भी कम समय में सत्तर फुट लंबा BaileyBridge बनाया है। सिक्किम में हाल ही में आई बाढ़ सड़क में बह गई थी। इसके बाद कई क्षेत्रों का आपस में संपर्क टूट गया था। सेना की तरफ से बनाए इस ब्रिज का वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल रहा है। जय हिंद की सेना लोगों का दिल जीत रही है। दिल्ली के इंदिरा गांधी अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे के टर्मिनल एक की छत का हिस्सा बारिश की वजह से गिरने को लेकर कांग्रेस ने मोदी सरकार पर जमकर निशाना साधा है। इस घटना को लेकर प्रियंका गांधी ने भी कहा कि मार्च में प्रधानमंत्री ने दिल्ली एयरपोर्ट टर्मिनल एक का उद्घाटन किया था और अब उसकी छत गिर गई। इस बीच मध्य प्रदेश के पूर्व सी एम उमा भारती ने प्रियंका गांधी के बयानों का पलटवार किया है। भारतीय टीम और भारत के लोग ICCTrophy का इंतजार एक दशक से भी ज्यादा समय से कर रहे हैं। बता दें कि मे ब्लू ने आखिरी ICCTrophy दो हज़ार तेरह में ChampionsTrophy के रूप में अपने नाम की थी। वहीं करीब सात महीने पहले TeamIndia ICCTrophy जीते हुए रह गई थी, लेकिन इस बार TeamIndia ट्रॉफी के बहुत करीब पहुंच चुकी है और भारतीय टीम को एक बार फिर से ट्रॉफी जीतने का मौका मिला है। KaranKundra और TejasviniPrakash की जोड़ी को लेकर लोग बहुत पसंद करते हैं। बता दें कि दोनों सलमान खान के शो बिग बॉस के घर के अंदर ही एक दूसरे को डेट करना शुरू कर दिया था। कई लोगों ने कहा था कि तेजस्वी और करण BiggBoss15 में आखिर तक पहुंचने के लिए एक दूसरे से प्यार करने का नाटक कर रहे हैं, लेकिन बिग बॉस के घर से बाहर आने के बाद तेजस्वी और करण ने अपना रिश्ता ऑफिशियल कर दिया था। झारखंड सरकार ने किसानों के लिए एक अहम फैसला लिया है। सरकार ने कृषि विभाग को बढ़ावा देने एवं उन्हें प्रोत्साहन करने के उद्देश्य से ट्रैक्टर की सौगात देने वाली है। बता दें कि किसान इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। इस मामले में आधिकारिक अधिसूचना भी जारी कर दी गई है, जिसमें मुख्यमंत्री ट्रैक्टर योजना के तहत किसानों को ट्रैक्टर दी जाएगी।
बॉलीवुड के Prabhas और DeepikaPadukone फिल्म कल्कि उनतीस अट्ठाईस एडी रिलीज हो चुकी है। फैंस इस फिल्म के रिलीज होने का बेसब्री से इंतजार कर रहे थे। इस epic dystopian science fi action film का इतना बज़ था कि इसकी पहले दिन के लिए रिकॉर्ड तोड़ एडवांस बुकिंग हुई थी। सिनेमा घरों में दस्तक देने के बाद कल्कि उनतीस अट्ठाईस एडी को दर्शकों से जबरदस्त रिस्पांस मिला। भारतीय टीम ने अपने दमदार प्रदर्शन से इंग्लैंड के अड़सठ रनों से हराकर फाइनल में अपनी जगह बना ली है। बता दें कि TeamIndia ने सेमीफाइनल मैच में कमाल का प्रदर्शन किया था। रोहित शर्मा की कप्तानी वाली भारतीय टीम तीसरी बार फाइनल में अपनी जगह बनाई है। मध्य प्रदेश के मंत्री NarayanSinghKushwaha ने कहा कि शराब पीने वाले पतियों को महिलाएं बेलन दिखाएं, शराब पीकर घर आने वालों को खाना बनाकर मत दो, अपनी बेलन गैंग बनाएं, अपनी कम्युनिटी बनाएं। सामाजिक संस्कारों के कारण कई लोग ऐसा नहीं कर पाते, लेकिन गलत काम रोकने के लिए संस्कार आड़े आना नहीं चाहिए। मध्य प्रदेश की सरकार की ओर से विकास रोड मैप तैयार कर रहे मध्य प्रदेश की तस्वीर बदलने की कार्य योजना पर तेजी से काम किया जा रहा है। खासकर सड़कों पर आवारा मवेशियों के कारण होने वाले सड़क हादसों और इस हादसे में घायल हुए पशुओं की मौतों पर कंट्रोल करने के लिए पशुपालन एवं डेयरी राज्य मंत्री लखन पंडित पटेल द्वारा कैटल फ्री कार्य योजना तैयार की गई है। मध्य प्रदेश की मोहन यादव सरकार पहले से ही बड़े कर्ज में डूबी है, लेकिन सरकार एक बार फिर कर्ज लेने जा रही है। राज्य सरकार इस बार सरकार लगभग अट्ठासी हजार चार सौ पचास करोड़ का कर्ज लेगी। बताया जा रहा है कि फ्री योजनाओं को चलाने के लिए सरकार को यह भारी भरकम कर्ज लेने की जरूरत पड़ी है। मध्य प्रदेश में शुरू हो रहे विधानसभा सत्र से पहले पूर्व मुख्यमंत्री कमलनाथ ने मोहन सरकार पर हमला बोला है। पूर्व सी एम कमलनाथ ने सोशल मीडिया एक्ट पर ट्वीट करते हुए सरकार से कहा कि जो वादा किया वो निभाना पड़ेगा। भाजपा के वरिष्ठ नेता प्रभात झा की तबीयत बिगड़ने के बाद उनको दिल्ली एयरलिफ्ट किया गया है। झा का न्यूरो संबंधित परेशानी के चलते दो दिन से भोपाल में निजी अस्पताल में इलाज चल रहा था।